Hello guys, this is Shahideen Afridi and guys today we discuss about the topic Vernier Caliper. आज का हमारा टॉपिक है Vernier Caliper, class 9th physics, chapter number first, physical quantity and measurement, topic 1.6.2 Vernier Caliper. पिछले लेक्चर में हमने मीटर रूल के बारे में पढ़ा था। मीटर रूल एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके ज़रिए हम वन मिलीमीटर तक किसी भी ऑब्जेक्ट का लेंथ मालूम कर सकते हैं। सेम टू सेम अगर ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसका लेंथ वन मिलीमीटर से भी कम है, इसके लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करेंगे? उसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसको हम कहते हैं Vernier Caliper. Vernier Caliper कुछ इस तरह का डिफाइन करते हैं कि an instrument which we measure length and diameter of very small object accurately is called Vernier Caliper. यानी वो इंस्ट्रूमेंट जिसके ज़रिए हम बहुत छोटी चीज़ का डायमीटर या लेंथ को हम मेजर कर सकते हैं, इसी इंस्ट्रूमेंट को हम कहते हैं Vernier Caliper. अगर हमारे साथ वन मिलीमीटर से कम है, इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे Vernier Caliper. Vernier Caliper को समझने के लिए हमारे पास कंस्ट्रक्शन है कि मतलब Vernier Caliper में कौन से पार्ट्स है। सबसे पहला है हमारे साथ अपर जाज, उसमें टू जाज होते हैं, जैसा कि हमारे पास Vernier Caliper मौजूद है। दोस्तों ये आप देख सकते हैं, ये हमारे साथ क्या है, Vernier Caliper. अब सबसे पहला पार्ट्स है upper jaws and lower jaws. इसको हम कहते हैं अपर जाज। जो अपर पार्ट्स में है उसको हम क्या कहते हैं, upper jaws. Same to same इसको हम क्या कहते हैं, लोअर जाज, यानी लोअर पार्ट्स में इसको हम क्या कहते हैं, लोअर जाज। अपर जाज हम इस्तेमाल करते हैं इंटरनल डायमीटर के लिए। अगर हमारे पास ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके हम इंटरनल डायमीटर को मालूम करते हैं तो वो अपर जाज से हम मालूम कर सकते हैं। सेम टू सेम अगर एक्सटर्नल डायमीटर मालूम करते हैं तो वो हम मालूम करेंगे लोअर जाज में। ठीक है, जैसा कि हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये हमारे साथ ये पेन का कैप है, ठीक है, उसके अगर हम इंटरनल डायमीटर मालूम करेंगे तो इसका काम है अपर जाज। अपर जाज में हम इस तरह टाइटली बंद करेंगे, इसी तरह इसी तरह हम इंटरनल डायमीटर मालूम कर सकते हैं। सेम टू सेम अगर इसी का हम एक्सटर्नल डायमीटर मालूम करते हैं तो वो लोअर जॉज में हम क्या करेंगे, रखेंगे।
सेम टू सेम उसके ज़रिए हम मालूम कर सकते हैं। दोस्तों हमारे साथ दो लोअर जाज है, वो हम इस्तेमाल करते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट की एक्सटर्नल डायमीटर। दोस्तों ये टू किस्म की जाज हुई कि हम एक जाज अपर जाज जिसको हम अपर जाज कहते हैं हम इंटरनल डायमीटर के लिए यूज़ करते हैं। जैसा कि मैंने एग्जांपल दिया, सेम टू सेम जो लोअर जाज है वो हम इस्तेमाल करते हैं एक्सटर्नल डायमीटर के लिए। अब हम ऐसा भी कहते हैं कि उसमें टू जाज होते हैं, लेकिन एक फिक्स जाज है जैसा कि आपको देख रहा है, एक मूवेबल जाज है यानी हरकत कर रही है, इसको हम कहते हैं मूवेबल जाज, इसको हम कहते हैं फिक्स जाज। लेकिन अपर जाज और लोअर जाज उसकी बेसिक टाइप है। अपर के जरिए हम इंटरनल डायमीटर मालूम करते हैं, लोअर के जरिए हम एक्सटर्नल डायमीटर मालूम करते हैं। सेम टू सेम उसके बाद हमारे साथ Vernier Caliper में टू स्केल्स होते हैं। एक होता है वर्नियर स्केल जिसको हम मूवेबल स्केल भी कहते हैं। ये जो मूवेबल है यानी हरकत कर रही है उसको हम क्या कहते हैं, वर्नियर स्केल। उस पर हमारे साथ टेन डिवीजन होता है यानी टेन नंबर ऑफ डिवीजन होता है। हर डिवीजन के दरमियान में 0.9 मिलीमीटर का फासला होता है, यानी हमारे साथ ये वर्नियर स्केल है ना, ठीक है, वन टू टू, यानी हमारे साथ जो वर्नियर स्केल है उसके हर एक डिवीजन में के दरमियान में 0.9 मिलीमीटर का फासला होता है। सेम टू सेम एक होता है मेन स्केल जिसको हम कहते हैं फिक्स्ड स्केल, मतलब जो फिक्स है यानी हरकत नहीं करता है उसको हम फिक्स स्केल कहते हैं, उसके हम मेन स्केल है, ठीक है। मेन स्केल हमारे साथ डिवीजन ज़्यादा भी हो सकते हैं और कम भी हो सकते हैं, जैसा कि कुछ Vernier Caliper में हंड्रेड तक है, फिफ्टी तक है, सेवनटीन तक है, ट्वेंटी फाइव तक है। जितना आपका Vernier Caliper बड़ा है उतना ही आपका बड़ा मेन स्केल होगा। लेकिन वर्नियर स्केल पर हमारे साथ टोटल नंबर ऑफ डिवीजन टेन होगा। कितना होगा? टेन होगा। हर एक डिवीजन में 0.9 मिलीमीटर का फासला होगा, ठीक है। अब उसके बाद हम कहते हैं रिटेनर। रिटेनर एक ऐसा पार्ट्स है जिसके जरिए हम मूवेबल पार्ट्स को क्या करते हैं, ब्लॉक करते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहां ऑब्जेक्ट को रखा, अब ये मूविंग करती है, अगर ये मूविंग करती है तो ऐसा फॉल हो जाएगा, ठीक है। सेम टू सेम अगर मैंने पैर से ऑब्जेक्ट रखा और ये जो रिटेनर है ये पार्ट्स ये है कि जो मूवेबल पार्ट्स इसको क्या करते हैं, ब्लॉक करते हैं। जैसा कि मैं ब्लॉक करता हूं, हो गया, पैर से मैं गिर गया। सो, इसका काम ये है कि इसके जरिए हम जो मूवेबल पार्ट्स है उसको हम क्या कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये Vernier Caliper की कंस्ट्रक्शन हुई कि ये किस पार्ट्स पर मुश्तमिल होता है। अब यह एक और पार्ट्स है जैसा कि हम कहते हैं प्रोब, इसको हम क्या कहते हैं, प्रोब। अब ये मालूम करते हैं अगर हमारे साथ एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसके हम डेप्थ मालूम करते हैं तो वो हम मालूम करेंगे इस प्रोब के जरिए। जैसा कि हमारे साथ एग्जाम्पल है, ठीक है, मैं उसका डेप्थ मालूम करता हूं तो मैं इसी तरह रोकूंगा, ठीक इस तरह। उसके जरिए हम क्या मालूम करते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट की डेप्थ मालूम कर सकते हैं, यानी गहराई हम मालूम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये Vernier Caliper का कंस्ट्रक्शन हुई कि ये Vernier Caliper कौन से पार्ट्स पर मुश्तमिल होते हैं, इस पार्ट्स का काम क्या है। उसके बाद आता है Vernier Caliper का लीस्ट काउंट, कि हम किसी भी Vernier Caliper का लीस्ट काउंट किस तरह मालूम करेंगे। सबसे पहले लीस्ट काउंट यानी the minimum length which can be measure by Vernier Caliper, यानी वो कम से कम लेंथ जिसको हम Vernier Caliper के जरिए हम मेजर कर सकते हैं उसको हम क्या कहते हैं, least count of Vernier Caliper. Least count of Vernier Caliper हम किस तरह समझेंगे, किस तरह रीड आउट करेंगे, फाइंड आउट करेंगे। सेम टू सेम अगर हमारे साथ least count of Vernier Caliper का जो फार्मूला है वो है one division of main scale. कुछ टाइम इस तरह भी आता है कि मेन स्केल यानी smallest division of main scale, आपको पता है कि smallest division of main scale कितना है, वन मिलीमीटर है। यानी ये क्या है, मेन स्केल पर वन वन मिलीमीटर का फासला होता है, यानी वन वन मिलीमीटर का डिवीजन होते हैं, ठीक है। सो इस तरह हम लेते हैं कि one division of main scale, total division of vernier scale. हमने पहले से बता दिया कि वर्नियर स्केल में कितने डिवीजन होते हैं, टेन डिवीजन होते हैं। हर एक डिवीजन में कितना फासला होता है, जीरो पॉइंट नाइन मिलीमीटर का फासला होता है। सेम टू सेम उस पर हम अगर डिवाइड करके तो one division of main scale total division of ten आता है। सो इसको डिवाइड करके जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर आता है, ठीक है। सो हमारे साथ least count of Vernier Caliper है जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर, यानी अगर ऐसा ऑब्जेक्ट है जो कि जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर है उसको हम किस तरह मेजर करेंगे, उसको हम मेजर करेंगे Vernier Caliper के जरिए। अगर आप सेंटीमीटर में बात करें तो सेंटीमीटर में इस तरह लिख सकते हैं कि zero point zero one centimetre, this is equal to, कुछ इस तरह से एमसीक्यूज भी आता है कि the least count of Vernier Caliper is, तो आपको जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर भी गिवन होगा, जीरो पॉइंट जीरो वन सेंटीमीटर भी गिवन होगा, तो आपके आंसर में बहुत होगा, ठीक है। अगर हम मिलीमीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें तो जीरो पॉइंट जीरो वन सेंटीमीटर बनता है। अब दोस्तों ये इसका लीस्ट काउंट हुआ, ठीक है। अब ऐसा बात आता है कि अगर हम मेजरिंग कर सकते हैं, अगर हम मेजरिंग करते हैं तो इसको हम किस तरह करेंगे। इसमें कुछ एरर होता है जिसको हम कहते हैं zero error, positive error, negative error, उसके बाद रीडिंग। सो हमारे साथ सबसे पहला एरर है जीरो।
Zero error का मतलब है if zero line of vernier scale coincides with the zero line of main scale then the error will be zero. अगर हमारे साथ वर्नियर स्केल का जीरो कंसाइड कर रही है, मतलब सामने आ रही है zero line of main scale के, तो वो हमारे साथ एरर होगा, जीरो एरर होगा। मतलब जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे साथ इसमें कोई एरर भी नहीं है, ठीक है। अब वर्नियर स्केल का जो जीरो है ये कंसाइड्स कर रही है किसके साथ, मेन स्केल की जीरो के साथ, ठीक है। देख लिया, zero is coincides with main scale zero. अब उस पेग के जरिए भी समझ सकते हैं कि हमारे साथ यहाँ एक पेग है जो कि zero line of vernier scale है वो इक्वल है मेन स्केल की जीरो लाइन के साथ, तो इस ऑब्जेक्ट में हमारे साथ क्या होगा, जीरो एरर होगा, कोई भी एरर नहीं होगा, जीरो एरर होगा। उसके जरिए हम अच्छे से डिवीजन कर सकते हैं, एक्यूरेटली डिवीजन कर सकते हैं। अब दो किस्म के एरर आता है, एक को हम कहते हैं पॉजिटिव एरर, दूसरे को हम कहते हैं negative error. Positive error, if the zero line of vernier scale is on the right to the zero line of main scale then the error will be positive. अगर हमारे साथ वर्नियर स्केल का जो जीरो लाइन है, यानी ये वर्नियर स्केल है, पहले से हमने बता दिया कि मूवेबल स्केल हम क्या कहते हैं, वर्नियर स्केल कहते हैं, उसका जीरो लाइन अगर मेन स्केल की जीरो लाइन के साथ बराबर नहीं है, यानी राइट साइड पर है, यानी इसका लेफ्ट साइड है, उसका राइट साइड है, अगर वर्नियर स्केल की जीरो इस मेन स्केल की जीरो के साथ ये राइट साइड पर है तो वो हमारे पास पॉजिटिव एरर होगा। ये ना, जैसे कि आप पिक्चर के जरिए भी देख सकते हैं कि हमारे साथ जो जीरो लाइन है ऑफ मेन स्केल, जो वर्नियर स्केल का जीरो लाइन है वो मेन स्केल की जीरो लाइन के राइट साइड पर है, तो इसी केस में हमारे साथ एरर होगा पॉजिटिव। आप जब बाद में आप रीडिंग लेते हैं तो इसको आप क्या करेंगे, उससे सब्ट्रैक्ट करेंगे। सेम टू सेम और आता है negative error. If the zero line of vernier scale is on the left to the zero line of main scale, then the error will be negative, it will be added. अगर वर्नियर स्केल का जो जीरो लाइन है वो मेन स्केल की जीरो लाइन के लेफ्ट साइड पर आ जाए, यानी वर्नियर स्केल का जीरो लाइन ये लेफ्ट साइड पर आ जाए, तो वो आपके पास नेगेटिव एरर होगा। जैसा कि आप पिक्चर के जरिए भी देख सकते हैं कि हमारे साथ जो वर्नियर स्केल का जीरो लाइन है वो इसके लेफ्ट साइड पर आ चुका है, मेन स्केल की जीरो लाइन के लेफ्ट साइड पर आ चुका है, तो इस केस में हमारा नेगेटिव एरर होगा। और जब हम आंसर निकालेंगे तो इस वक्त उसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। आप दोस्तों अगर शॉर्ट एग्जांपल लेते हैं कि हम किस तरह Vernier Caliper के जरिए हम रीडिंग लेंगे, तो रीडिंग के हमारे साथ सबसे पहला फार्मूला है कि मेन स्केल में, यानी आपने जो चीज़ फाइंड करना है मेन स्केल पर जो डिवीजन आ गया उसको आप लिखेंगे, फिर प्लस करेंगे लीस्ट काउंट के साथ, लीस्ट काउंट के साथ Vernier Caliper है ना, Vernier Caliper, Vernier Caliper का लीस्ट काउंट लिखेंगे, Same to same vernier scale, यानी जब भी आपने मेजरमेंट करना है और आपने ऑब्जेक्ट को रख दिया, मेन स्केल भी निकाला, लीस्ट काउंट भी निकाला, तो वर्नियर स्केल यानी वर्नियर स्केल का ऐसा डिजिट जो कि कंसाइज कर रही है मेन स्केल के डिजिट के साथ, सो वो वर्नियर स्केल का डिजिट आप लिखेंगे। जैसा हम इस मार्कर के कैप का हम क्या करते हैं, एक्सटर्नल डायमीटर को मालूम करते हैं। सो चलते हैं दोस्तों, सबसे पहले आप इस तरह इस तरह आप क्या करेंगे, सबसे पहले एरर खत्म करना है, ठीक है। आप सबसे पहले एरर, सो इस Vernier Caliper में एरर नहीं, क्योंकि आ, जो मेन स्केल का जीरो लाइन है वो कंसाइड्स कर रही है zero line of the vernier scale, तो इस केस में हमारे साथ कोई एरर नहीं है इस Vernier Caliper में। सो हम चलते हैं और इस ऑब्जेक्ट का एक्सटर्नल डायमीटर मालूम करते हैं, ठीक है। सो आप सबसे पहले इसको हम क्या करेंगे, ब्लॉक करेंगे और फिर से हम निकालेंगे, ठीक है, या नहीं निकाले, ठीक है। सो उसके बाद सबसे पहले आप मेन स्केल की डिजिट लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे साथ कितना है, यानी one two three ten millimetre and then eleven point five millimetre. कितना है हमारे साथ, eleven point five millimetre है। सेम टू सेम अगर हम ये बात करें कि हमारे साथ जो इस केप का जो एक्सटर्नल डायमीटर है वो कितना हो गया, eleven point five millimetre. लेकिन एक्यूरेटली ये नहीं है, हम पहले क्या करेंगे, उसको ऐड करेंगे, उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले हमारे साथ क्या है, मेन स्केल का जो डिजिट आ गया वो हमारे साथ क्या है, eleven point five millimetre plus. अब अगर मेन स्केल के डिजिट को आपने मिलीमीटर में लिए तो आप वर्नियर स्केल का कंसाइड डिजिट भी आप मिलीमीटर में लेंगे और सेम टू सेम जो लीस्ट काउंट है वो भी मिलीमीटर में लेंगे। अगर मैंने यहाँ सेंटीमीटर में लिया तो मैं लीस्ट काउंट भी सेंटीमीटर में लूँगा, वर्नियर स्केल का कंसाइड डिजिट भी उसका सेंटीमीटर में लूँगा, ठीक है। सो हमारे साथ यहाँ जो कंसाइड है यानी वन, वन ये हमारे साथ क्या है, ये कंसाइड है। वन जो वर्नियर स्केल का वन है वो कंसाइड्स है मेन स्केल के टू के साथ। किस तरह, हमारे साथ टू है ना, मेन स्केल का टू और वर्नियर स्केल का वन, it's well coincides. सो इस केस में क्या लिखेंगे, हमारे साथ लीस्ट काउंट हमारे साथ कितना है, zero point one millimetre multiply by coincide digit हमारे साथ टू मिलीमीटर है, ठीक है, सॉरी वन मिलीमीटर है।
अब दोस्तों जो कंसाइड डिजिट है वो वर्नियर स्केल का आप लिखेंगे, यानी मेन स्केल के टू और वर्नियर स्केल के वन वो कंसाइड्स है, तो इस केस में हम वन लिखेंगे, ठीक है। सो हमारे साथ आंसर आएगा eleven point five plus zero point one, हमारे साथ आंसर आएगा इलेवन पॉइंट सिक्स मिलीमीटर। दोस्तों अभी हमने एक्सटर्नल डायमीटर इसके पर मालूम किया कि हमारे साथ पहला रीडिंग आ गया कि 11.5 plus 0.1 millimetre is equal to 11.6 millimetre. दोस्तों हमने फाइंड कर दिया, इस एग्जांपल के जरिए आपको कुछ समझ आया होगा। Thank you very much.